Welcome again my friends and dear student, myself Mahendra Devanda. आज हम पढ़ने वाले हैं सेल बायोलॉजी का एक टॉपिक Nucleolus के बारे में, जिसको हिंदी में कहें तो केंद्रिका के बारे में हम बात करने वाले हैं कि केंद्रिका क्या होती है। केंद्रिका, जैसे कि आपको पता है, सेल में कई ऑर्गेनेल्स पाए जाते हैं, जैसे कि mitochondria, lysosomes, Golgi complex, ribosomes. ऐसे ही एक जो सेल के लगभग सेंटर में, केंद्र में एक स्ट्रक्चर पाई जाती है जिसको हम कहते हैं न्यूक्लियस। न्यूक्लियस को हम हिंदी में कहें तो केंद्रक इसको कहते हैं। केंद्र के अंदर स्थित संरचना Nucleolus कहलाती है और यह जो Nucleolus जो केंद्रिका है वो एक कोशिका में एक या दो हो सकती है, यानी केंद्र के मध्य भाग में ये स्थित होती है। इसी के बारे में इस वीडियो में जानने का हम प्रयास करेंगे। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि इसकी स्थिति कहाँ होती है। एक कोशिका में, एक सेल में यह न्यूक्लियस के अंदर स्थित होती है, जो केंद्रक होता है उसके अंदर स्थित होती है। यहाँ हम एक सेल देख रहे हैं, एक एनिमल सेल है ये। एनिमल सेल में आपको कुछ सेल ऑर्गेनेल्स जैसे कि mitochondria, nucleus, endoplasmic reticulum, Golgi body. तो जो आपको न्यूक्लियस जो दिखाई दे रहा है ये हमारा न्यूक्लियस है। न्यूक्लियस के जो केंद्र भाग में जो पाया जा रहा है, ये जो स्ट्रक्चर्स आपको जो दिखाई दे रही है यही Nucleolus है। इसका अगर हम शेप देखें तो स्फेरिकल या ओवल, अंडेकार या गोलाकार इसकी आकृति होती है। यह ऐसी स्ट्रक्चर होती है जिसके ऊपर किसी प्रकार की मेम्ब्रेन नहीं पाई जाती है, जैसे कि सेल के बाहर एक मेम्ब्रेन पाई जाती है, माइटोकॉन्ड्रिया के बाहर भी एक मेम्ब्रेन पाई जाती है, ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बाहर भी मेम्ब्रेन पाई जाती है, लेकिन Nucleolus के चारों तरफ कोई मेम्ब्रेन नहीं पाई जाती है, यानी ये मेम्ब्रेन लेस स्ट्रक्चर है। एसिडिक नेचर की होती है, यानी ये एसिड नेचर रखती है। डिस्कवर्ड बाय, इसको Nucleolus को सबसे पहले फेलिस फोंटाना द्वारा 1774 में खोजा गया था और इनको ईल जो मछली है उसमें इसको खोजा गया था। Nucleolus जो नाम दिया गया था वो बाउमैन द्वारा दिया गया था 1848 में।
Nucleolus is a naked structures, क्योंकि इसके ऊपर किसी प्रकार की मेम्ब्रेन का अभाव होता है, मेम्ब्रेन नहीं पाई जाती है। That is attach to chromatin at specific point called NOR. यह जो Nucleolus जो स्ट्रक्चर्स होती है वो क्रोमेटिन, या हम सरल शब्दों में कहें कि क्रोमोसोम के एक स्पेसिफिक पॉइंट से जुड़े होते हैं, इस स्पेसिफिक भाग से लगी हुई स्ट्रक्चर होती है। अब जहां से ये क्रोमोसोम के साथ में जुड़ती है वो रीजन जो कहलाता है क्रोमोसोम को, उसको कहते हैं एनओआर। एनओआर का मतलब हो गया न्यूक्लियर ऑर्गेनाइजर रीजन, और ये क्रोमोसोम का हिट्रोक्रोमेटिन भाग होता है। क्रोमोसोम में एक भाग होता है यूक्रोमेटिन और जो दूसरा भाग होता है उसको कहते हैं हिट्रोक्रोमेटिन। तो एनओआर जो रीजन है वो हिट्रोक्रोमेटिन जो क्रोमोसोम होगा उस तरह का बना हुआ होता है। Nucleolus को हम राइबोसोमल फैक्ट्री के रूप में भी जानते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो राइबोसोम्स होते हैं उनकी जो सब यूनिट्स हैं उनका फॉर्मेशन यहीं पर होता है, या यूं कहें कि जो राइबोसोम के अंदर जो उनकी सब यूनिट्स पाई जाती है छोटी छोटी जो फाइव, फाइव पॉइंट एट एस, तो उनकी जो स्ट्रक्चर का जो निर्माण होता है वो Nucleolus के अंदर ही होता है। Chromosome number 13, chromosome number 14, 15 and 21 and 22 chromosome nucleolus को बनाने में अपना योगदान देते हैं। Nucleolus को हम कोशिका में देखने का हम प्रयास करें तो ये हमें इंटरफेज अवस्था में हमें दिखाई देती है, या जिसको हिंदी में कहें तो अंतरा अवस्था जो होती है उस अवस्था में हम केंद्रिका को देख सकते हैं। लेकिन ये जब सेल डिवीजन होता है, कोशिका जब विभाजन करना शुरू करती है तो प्रोफेज, जो प्रोफेज अवस्था होती है विभाजन की, उसमें ये डिसअपियर हो जाती है, गायब होना शुरू हो जाती है और वापस ये टीलोफेज में रीअकर हो जाती है, वापस दिखाई देने लग जाती है। इसका मतलब हमें जो प्रोफेज है, अगर लेट प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और इनिशियल जो टीलोफेज अवस्था है उसमें हमें Nucleolus सेल के अंदर दिखाई नहीं देता है। Nucleolus is well develop. Nucleolus well develop किन में? इनएक्टिव सेल्स। जो एक्टिव सेल्स है, एक्टिव सेल्स से आशय यहाँ पर यह है कि अधिक प्रोटीन सिंथेसिस हो, मोर एक्टिव सेल्स हो, जैसे कि एग सेल और liver cells. Normally cell has one और टू Nucleolus. जो सामान्य जो कोशिकाएं होती हैं उसमें या तो Nucleolus की जो संख्या होगी वो एक होगी या दो भी हो सकती है, लेकिन कुछ अपवाद भी हैं, जैसे कि egg cell of Xenopus. Xenopus एक फ्रॉग की जीनस का नाम है एक फ्रॉग है जीनोपस, ये इसका जीनस दिया गया है यहाँ पर। इसमें इसके एग सेल में लगभग ये 1600 Nucleolus पाए गए हैं, 1600 न्यूक्लियस केंद्रिकाएं पाई जाती हैं। The nucleolus is a non membrane bound structures compose of protein. ये हम जान चुके हैं कि इसके ऊपर कोई मेम्ब्रेन नहीं पाई जाती है। ये प्रोटीन से मिलकर बना होता है and nucleic acid found within the nucleus. और न्यूक्लियस, न्यूक्लिक एसिड, प्रोटीन और न्यूक्लिक एसिड इसमें पाए जा रहे हैं और ये जो स्ट्रक्चर है ये न्यूक्लियस में पाई जा रही है। अब हम समझते हैं इसकी स्ट्रक्चर्स के बारे में, यानी इसकी संरचना में क्या-क्या होता है। ये तो हम जान चुके हैं कि ये एक मेम्ब्रेन लेस स्ट्रक्चर है। ये अगर हम केंद्रक की बात करें तो केंद्रक में इसका जो टोटल वॉल्यूम होगा लगभग 25% वॉल्यूम न्यूक्लियस में Nucleolus के द्वारा बनाया जाता है। इसकी संरचना को हम तीन प्रकार से डिवाइड कर सकते हैं, हालांकि पर्टिकुलर कोई डिफाइनिंग बाउंड्री नहीं होती है। इसमें जो पार्ट्स हैं, जिसमें सबसे पहले हम बात करें ग्रेनुलर पार्ट्स होते हैं, सेकंड जो पार्ट होते हैं फाइब्रस पार्ट होता है, एंड थर्ड जो पार्ट है वह एमोर्फस मैट्रिक्स पार्ट होता है। सबसे पहले हम पहले पार्ट की बात करें ग्रेनुलर पार्ट के बारे में। इसको हम पार्स ग्रेन्युलोसा भी कहते हैं। जो पार्स ग्रेन्युलोसा जो रीजन है, चूंकि यह रीजन जो आपको यहाँ डायग्राम में जो दिखाई दे रहा है उसमें पेरिफेरी में प्रेजेंट होता है Nucleolus के, यानी जैसे ये Nucleolus है उसके जो पेरिफेरी जो ये रीजन है चारों तरफ वाला परिधीय वाला जो रीजन है वहां पर यह भाग दिखाई देता है। इसमें होता क्या है, ग्रेन्यूल्स पाए जाते हैं, यानी छोटे-छोटे कण समान संरचना पाए जाते हैं। और वास्तव में ग्रेन्यूल्स क्या है, granule structures made by ribonucleoprotein. ये आरएनपी राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन से मिलकर बनी हुई संरचना है और यही हमें ग्रेन्यूल्स के रूप में दिखाई देती है। और ये जो आरएनपी है, राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन्स है, ये वास्तव में क्या है, राइबोसोम्स के प्रिकर्सर होते हैं। These ribonucleoprotein is precursor of ribosomes. दूसरा जो भाग है वो है फाइब्रस पार्ट, जिसको हम पार्स फाइब्रोसा भी कहते हैं। यह सेंट्रल पार्ट है किसका, Nucleolus का ये केंद्रीय भाग होता है और ये फाइब्रस, फाइबर से बना हुआ स्ट्रक्चर है। इसे न्यूक्लियोनीमा भी कहते हैं। आरएनए कंटेंट पार्ट, इसमें मोस्टली जो भाग होता है वो आरएन, आरएनए से मिलकर बना हुआ भाग होता है ये। These also made ribonucleoprotein, यहां भी कुछ मात्रा में मोस्टली आरएनए होता है, लेकिन कुछ मात्रा में यहाँ प्रोटीन के साथ में भी आरएनपी भी पाया जाता है।
थर्ड पार्ट जो है वो है एमोर्फस मैट्रिक्स, जिसको पार्स एमोर्फा भी कहते हैं। A proteinaceous matrix which contains both fibers and granules. इसमें फाइबर्स एंड ग्रेन्यूल्स पाए जा रहे हैं और ये प्रोटीनिशियस मैट्रिक्स भाग है। इसमें आरआरएनए जो कि 5.8 S, 18 S, 28 S are synthesized in the nucleolus. ये इसी भाग में Nucleolus में सिंथेसिस होते हैं। डायग्राम में देखिए, ये जो आपको बाहर का जो भाग दे रहा है ये है पेरी न्यूक्लियर क्रोमेटिन, जो क्रोमोसोम है उसके द्वारा बनाया जाने वाला भाग है। सेंटर में ये आपको पार्स एमोर्फासा, जिसमें आपको ग्रेन्यूल्स कम दिखाई दे रही है। जो पेरिफेरी जो रीजन है उसमें आपको छोटे-छोटे ग्रेन्यूल्स दिखाई दे रहे हैं, ये ग्रेन्युलर पार्ट है। और इसके अलावा जो आपको ये जो पार्ट दिखाई दे रहे हैं लाइन डॉट के समान, ये होते हैं, अ, fibrillar regions, fibrous part, parts जिसको फाइब्रोसा भी कहते हैं। अब हम समझते हैं इसके कार्यों के बारे में। फंक्शन ऑफ Nucleolus, जो केंद्रिका है उसके क्या कार्य होते हैं। The nucleolus is considered as the brain of nucleus. इसे केंद्रक का ब्रेन भी समझा जाता है। फंक्शन में सबसे पहले हम देखते हैं राइबोसोम फॉर्मेशन, जिसको हम कहें biogenesis of ribosomes. Ribosomes formation मतलब जो राइबोसोम्स जो प्रोटीन सिंथेसिस में काम आ रहा है, प्रोटीन के जो संश्लेषण होता है उसमें जो काम में आ रहा है उसका निर्माण Nucleolus में होता है। बायोजेनेसिस का मतलब हो गया, जेनेसिस का मतलब हो गया कि ओरिजिन होना, किसी चीज का बनना। बायो क्योंकि लिविंग ऑर्गेनिज्म में बन रहा है तो बायोजेनेसिस ऑफ राइबोसोम्स, राइबोसोम्स का बायोजेनेसिस यानी उसका उत्पत्ति होना। Production of subunit of ribosomes, ribosomes की जो सब यूनिट है उनका निर्माण Nucleolus में होता है। आपको जानकारी है कि यूकैरियोटिक सेल्स में चूंकि Nucleolus जो है वो यूकैरियोटिक सेल में पाया जा रहा है, तो यूकैरियोटिक सेल में आप जानते हैं कि 80S ribosomes पाया जाता है, जिसकी सब यूनिट होती है 68 एंड 40 एस। एस का मतलब हो गया स्वेदबर्ग यूनिट। 40 एस के भी कुछ आगे राइबोसोम्स और प्रोटीन से मिलकर बनने वाली संरचना है। तो इनका जो सब यूनिट्स का जो निर्माण हो रहा है वो Nucleolus में हो रहा है। Storage of R R N A, nucleolus में राइबोसोमल आरएनए का स्टोरेज होता है।
Protein synthesis. Nucleolus plays an important role in the synthesis of proteins. अप्रत्यक्ष रूप से यह प्रोटीन सिंथेसिस की क्रिया में महत्वपूर्ण योगदान दे रहा है, क्योंकि प्रोटीन संश्लेषण में वास्तव में क्या हो रहा है, जो हमारा राइबोसोम्स है वो कार्य करता है, और राइबोसोम्स जो है वो उसका जो निर्माण हो रहा है वो केंद्रिका के अंदर ही हो रहा है, इसलिए अप्रत्यक्ष रूप से यह प्रोटीन सिंथेसिस भी करवाता है। The ribosomal RNA is transcribe in the nucleolus. RRNA transcribe जो Nucleolus में होता है, वास्तव में इसको बेटर हम कहें कि जो आरआरएनए बनने के बाद में जो मॉडिफिकेशन होते हैं, या उसका हम बेटर कहें कि मैच्योरेशन जो होता है, या उसमें जो मॉडिफिकेशन होते हैं वो Nucleolus में होते हैं। Modification of tRNA in nucleolus, जो टीआरएनए है जिसको हम ट्रांसफर आरएनए कहते हैं, और यह भी प्रोटीन संश्लेषण में भाग लेता है। इसका भी जो मॉडिफिकेशन है या हम कहें मैच्योरेशन जो होता है, या जो ट्रांसक्रिप्शन के बाद में जो पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन, अ, मॉडिफिकेशन होता है वो Nucleolus में होता है। Nucleolus also play important role in initiation of cell division, और सेल डिवीजन में भी ये कुछ अपना योगदान देता है। ये थे इसके कार्यों के बारे में। उम्मीद है आपको ठीक लगा होगा। Thank you.